चलिए दोस्तों इस मैत को समझने की कोशिस करते हैं तो यहाँ पे a plus b का value दिया है और e minus b का value तो हम लोगों से a b का value पूछे है तो हम लोगों को simply एक math याद रखना है एक formula याद रखना है a plus b का जो a plus b का जो whole square है इसका formula है एक formula तो आपको पता ही हुगा a square plus b square plus 2ab यह तो एक होता ही है और एक formula आपको याद रखना है जो है a minus b whole square plus 4ab यह formula आपके लिए बहुत important है इसमें बहुत सारे math बंत है तो a minus b का value कितना है यहाँ पता ही है पहले तो यह देखने a plus b का value 8 है तो 8 का square करेंगे और यह minus b कितना है 6 6 का भी square करेंगे plus 4ab है तो a b का value हम लोग अभी तक पता नहीं है 8 का square करेंगे 64 6 का square करेंगे 36 plus 4ab अब देखेंगे 36 को इस पर लाएंगे तो 64 minus 36 is equal to 4ab अब इससे इसको minus करेंगे 28 आएगा 28 4ab 4 से काटेंगे 28 को 7 बार में तो a b का value कितना निकल के आया 7 जो option d में है option d में है चली दोस्तों मिलते हैं और एक नया बीडियो लिके तब तक के लिए धन्यवाद जे किकल्क आई उंटश से लेके